पार्ट सेवन की शुरुआत में हम लोग देखते हैं कि तांगजू स्केटिंग कर रही होती है, वो बहुत अच्छा खेल रही होती है, जस्ट वो वही के बाद पहुंच चुकी होती है, लेकिन तभी अचानक से उसका पैर स्लिप करता है और वो गिर जाती है और वो गेम हार जाती है। वही नंबर वन आती है एज यूजुअल, सब उसे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे थे कि तांगजू तुमने बहुत अच्छा खेला, लेकिन हारने वाला ही जानता है कि उससे फ़र्क नहीं पड़ता कि उसने क्या खेला क्या नहीं खेला। एक बार आप हार गए मतलब हार गए। तांगजू को बहुत ज़्यादा ही बुरा लग रहा था, लेकिन वो सबके सामने बिल्कुल नॉर्मल शो कर रही थी जैसे कि कुछ हुआ ही नहीं हो। उसकी जो ट्रेनर थी वो भी उसे सपोर्ट करती है कि मुझे लगा नहीं था कि तुम इतना अच्छा खेलोगे, लेकिन सच में तुमने बहुत अच्छा खेला। थोड़ी देर बाद लियो उसे समझाने के लिए जाता है और कहते हैं ना कि जब कोई अपना हमारे पास होता है तो उसे देख करके हम अपना सैड वाला इमोशन नहीं रोक पाते हैं, और वो लियो के हक करने के बाद रोने लगती है कि ऐसा मेरे ही साथ क्यों होता है। लियो उसे बहुत ज़्यादा समझाता है कि कोई बात नहीं, ये जस्ट एक गेम है, तुम अगली बार खेल लेना। और फाइनली लियो ने जो नेकलेस तांगजू के लिए बाय किया था वो उसे एज ए रिवॉर्ड पहनाता है कि तुमने आज बहुत अच्छा खेला तो ये तुम्हारा रिवॉर्ड है। और इन दोनों को ये सारी बातें करते हुए बियान चेंग और जोरन दोनों देख रहे होते हैं, दोनों का तो मुंह ही बना होता है। नेक्स्ट सीन में हम लोग देखते हैं कि लियो और तांगजू के ट्रेनर आपस में बात कर रहे हैं। उसके ट्रेनर का कहना होता है कि तुमने बहुत अच्छा किया था तांगजू के बारे में मुझे सजेस्ट करके, और अब जो है तांगजू की फ़ी तुम्हें भरने की ज़रूरत नहीं है, अब वो टीम में ऑफिशियली एंटर कर चुकी है तो अब उसका पैसा का जो भी खर्च है वो टीम उठाएगी। वो उससे बात बात करके जाता है तो हम लोग देखते हैं कि दोनों के बीच का बात जो है तांगजू सुन ली होती है। जब वो मैम के पास जाती है तो पूछती है तो मैम बोलती है कि हाँ अब तक जितने भी खर्च थे वो सब कुछ लियो ही तुम्हारा उठा रहा था। अब तांगजू को डाउट होने लगता है अपने एबिलिटी पे, उसे लगता है कि सच में क्या वो लियो के कहने पे टीम में एंटर ली है या फिर उसमें इतनी कैपेबिलिटी है कि वो अपने दम पर इस टीम में आ सकती थी। वो तो बहुत कंफ्यूज थी, सैड रह रही थी। शाम में पार्टी था, वहाँ पे भी वो सैड थी। लियो उसे बाहर ले जा कर के बात करता है। तांगजू से बोलती है कि अब तक तुमने मेरा फ़ी भरा है ना। लियो बोलता है कि हाँ मुझे लगा कि शायद तुम्हें इसकी ज़रूरत है, तुम अभी अपने गार्जियन को बता तो सकती नहीं हो, दोस्तों में तो इतना कुछ चलते रहता है। तांगजू बोलती है नहीं मैं इस तरीके से तुम्हारे पैसे नहीं ले सकती। फिर वो उसे थोड़े बहुत अमाउंट अभी ट्रांसफ़र करती है और बोलती है कि बाकी पैसे मैं धीरे धीरे तुम्हें करके दे दूँगी। जल्दी ही छुट्टियां स्टार्ट होने वाली थी, सब अपने अपने होम टाउन जाने वाले थे। तो तांगजू से बोलती है कि हम लोग साथ में चलेंगे। लियो यही तो चाहता था, लेकिन उसे बोलने का हिम्मत नहीं था, उसका काम तो अपने आप ही बन गया। नेक्स्ट डे हम लोग देखते हैं कि जियांग जो है जानबूझ करके वेई के साथ रहने के लिए वो भी इस बार अपने घर नहीं जा रहा था। और जो तांगजू होती है वो अपने टीचर के पास गई होती है अपना क्लास चेंज कराने के लिए, और फाइनली वो सक्सेसफुल हो भी जाती है। वो काफ़ी ज़्यादा खुश थी। फाइनली सारे बच्चे अपने अपने घर जा रहे थे। सब जिया और जैन तांगजू को लियो के साथ घर निकलते हुए देखते हैं तो वो लोग तो थोड़ा सा गुस्सा ही जाते हैं।
लियो और तांगजू दोनों साथ में बस में जा रहे थे। लियो जो है तांगजू का ख्याल रखते हुए जाता है पूरे रास्ते। तांगजू तो आधा रास्ता में सोने लगती है। लियो बेचारा अपने शोल्डर पर उसे सुला करके उसके घर तक लेकर के जाता है। जब वो लोग वहाँ स्टेशन पे पहुँचते हैं तो अपने डैड से मिलते हैं। तांगजू के डैड लियो को देख करके कुछ ज़्यादा खुश नहीं थे। तांगजू बोल देती है कि अरे हम लोग तो बस कोइंसिडेंटली मिले हैं। दोनों कार से अपने अपने घर पहुँचते हैं। तांगजू के डैड लियो से कुछ ज़्यादा ही खास तरीके से बात नहीं करते हैं। लियो के मॉम डैड उससे मिलकर के बहुत ज़्यादा खुश थे। स्कूल कॉलेज का बात करते करते तांगजू के बारे में वहाँ पे भी बात निकल जाती है। और इधर हम लोग देखते हैं कि तांगजू को हिम्मत नहीं था अपनी फैमिली को ये बताने का कि उसने फिर से स्केटिंग स्टार्ट कर दी है। रात में लियो और तांगजू दोनों बात करके फाइनली डिसाइड करते हैं कि वो लोग कल स्केटिंग करने के लिए जाएंगे। अगले दिन जो बियांचिंग होता है वो तांगजू को कॉल करता है और बोलता है कि चलो हम लोग टीचर से मिलने के लिए चलते हैं, उन्हें बेबी हुआ है। लेकिन तांगजू उससे बताती है कि नहीं, मैं स्केटिंग करने के लिए जा रही हूँ तो मैं अभी नहीं आ सकती। और ये जानने के बाद बियांग जो है चेक करता है कि कहाँ पे है वो फील्ड जहाँ पे वो जा सकती है और वो भी वहाँ पर पहुँच जाता है। लियो और तांगजू दोनों मस्ती में अपना स्केटिंग कर रहे थे और दोनों को साथ में देख करके तो बियानचिंग की जल रही थी। जब तांगजू बियानचिंग को वहाँ पे देखती है तो पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तो वो बोलता है कि अरे मुझे भी ये गेम सीखने का मन था। तो लियो उसका ट्रेनर बनता है, वो उसे सिखाता कम और इस गेम के बारे में डराता ज़्यादा है। थोड़ी बहुत स्केटिंग करने के बाद बियानचिंग वहाँ से चले जाता है। इसके बाद वो दोनों अपने पुराने स्कूल जाते हैं जहाँ पर अलग होने से पहले वो दोनों एक दूसरे के साथ पढ़ा करते थे और वहाँ पर बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी मेमोरीज थी जिन्हें याद करके दोनों बहुत हंस रहे थे। लियो को और ज़्यादा बुरा लगने लगता है कि आखिर उसने बचपन में तांगजू से झूठ क्यों बोला था, लेकिन अब भी उसे बताने की हिम्मत नहीं हो रही थी। रात में घर जाने के बाद वो जेन को कॉल करता है और बोलता है कि अरे यार मैं तांगजू को कैसे बताऊँ कि मैं उसे पसंद करता हूँ और मैंने उसे झूठ बोला है। जेन उसे बताता है एक काम करो, पहले ना तुम उसे प्रपोज़ करो, ठीक है, और अगर वो हाँ कह दी है तो फिर जा कर के तुम उसे सच्चाई बता देना कि उसने तुमने उसे झूठ बोला है, और जब उसे तुमसे प्यार हो जाएगा तो फिर वो तो तुम्हें छोड़ के भी नहीं जा पाएगी। तो लियो को उसका यह आइडिया सही लगता है। सारा कुछ प्रिपरेशन करने के लिए वो जेन को बोलता है और वो एक जगह पे जा कर के वेट कर रहा था जहाँ पे फायर वर्क वगैरह सब उसने सेटिंग किया था, लेकिन अनलकीली ट्रैफिक जाम में फंस जाता है जेन और उसे आने में लेट होने लगता है। और इससे पहले कि जेन आकर के बाकी बचा हुआ सेटिंग कर पाता, वहाँ पर आ जाती है तांगजू। तांगजू से वो बात कर रहा था तभी वहाँ पर एक लड़का बहुत ज़्यादा नशे में आ करके तांगजू को परेशान करने लगता है, या यूँ कह लो कि वो इतने नशे में था कि तांगजू को प्रपोज़ करने लगता है। बेचारे का दिल टूटा हुआ था, वो अपनी गर्लफ्रेंड से रिजेक्ट होकर के आया था। दोनों उसे जैसे तैसे समझा बुझा करके वहाँ से भेजते हैं। लियो का तो और हालत ख़राब हो रहा था कि अब वो तांगजू से बोलेगा कैसे। थोड़ी देर बाद जब वहाँ पर जैन पहुँचता है तो बोलता है कि तुमने अभी तक इसे बोला नहीं। तांगजू बोलती है क्या हुआ, क्या बोलना था। जैन को वहाँ से खिसकाता है लियो।
वो काफ़ी हिम्मत कर रहा था तांगजू को बोलने के लिए, तभी वहाँ पे फायर वर्क स्टार्ट हो जाता है। तांगजू समझ जाती है कि ये किसी ना किसी का सेटिंग किया हुआ है। फाइनली काफ़ी हिम्मत करके लियो तांगजू को अपने मन का बात बताता है कि वो उसे पसंद करता है। तांगजू भी लियो को पसंद करती थी तो वो भी उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है। दोनों एक दूसरे को हक करते हैं और फाइनली दोनों रिलेशनशिप में होते हैं। और आज उनके रिलेशनशिप का फर्स्ट नाइट था। दोनों लवी डवी फ़ोन पर बात करते करते ही सो जाते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग तांगजू को फीवर हो जाता है और वो लियो को दिखाने के लिए उसे डायरेक्टली नहीं बोलती, अपना स्टेटस लगाती है कि मैं बीमार हूँ और वो वेट कर रही होती है कि लियो उससे मिलने के लिए आएगा। लेकिन इससे पहले कि लियो आए उससे मिलने के लिए बियानचिंग जो है जोरन के साथ आ जाता है और जब उसे लगता है कि शायद लियो आया है, तांगजू बाहर जाती है तो बियानचिंग को देखती है तो सैड होकर के फिर अपने रूम में चली जाती है। और हम लोग देखते हैं कि बियानचिंग जो है तांगजू के डैड को पूरा पटाने में लगा हुआ है। दोनों एक ही फील्ड से बिलोंग करते हैं, दोनों जर्नलिस्ट है, इसीलिए उसके डैड जल्दी ही बियानचिंग को पसंद करने लगते हैं। और हम लोग देखते हैं कि बेचारी तांगजू लियो का वेट कर रही होती और इधर जो जोरन होती है वो तांगजू के मॉम के पास जा कर के आग लगाने वाला काम कर देती है। वो उसकी मॉम को बता देती है कि तांगजू ने फिर से स्केटिंग स्टार्ट कर दी है। लियो जो है उसे कॉल मैसेज करने के बजाय फ्लावर बुके लेकर के आया होता है उससे घर उसे मिलने के लिए, लेकिन उसके डैड जो है तांगजू से मिलने ही नहीं देते हैं। वो बोलते हैं कि वो सो रही है, उसकी तबीयत ख़राब है, बाद में आने के लिए। बेचारा लियो बेबी सैड होकर के फल फ्लावर बुके बाहर ही रख करके चले जाता है। जब ये बात पता चलता है तांगजू को कि उसके डैड ने लियो को नहीं आने दिया तो वो बहुत गुस्साती है और पूछती कि आखिर ऐसा आपने क्यों किया। तो उसके डैड बोलते क्योंकि लियो को मैं पसंद नहीं करता, उसने बचपन में तुमसे झूठ बोला था, उसके गार्जियन का कोई डाइवोर्स नहीं हुआ है, वो जानबूझ करके तुम्हारे साथ क्लास में नहीं जाना चाहता था। अब ये सुन करके तो तांगजू पूरा शॉक्ड हो जाती है। वो उन लोगों से कुछ बोलती नहीं, चुपचाप अपने रूम में जा कर के अपने आप को लॉक कर लेती है। थोड़ी देर बाद उसकी मॉम आकर के उसे समझाती है वगैरह, करे बचपन में सबसे गलती हो जाती है यार, लेकिन तांगजू को इतना जल्दी तो कुछ समझ में आने नहीं वाला था। रात में तांगजू लियो को कॉल करके पूछती है कि आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, तुम्हें अगर दूसरे स्कूल जाना था तो तुम्हें मुझसे झूठ नहीं बोलना चाहिए था। लियो उसे समझाता है कि एक्चुअल में उस टाइम मैं काफ़ी छोटा था, तुम बहुत बॉसी थी, मुझे बहुत ज़्यादा परेशान किया करती थी, मैं तुमसे सच में बहुत ज़्यादा डरता था, इसीलिए मैंने सोचा कि तुम मेरी सिचुएशन को समझोगी नहीं तो झूठ बोल करके ही मैं इस सिचुएशन से निकल लेता हूँ, इसीलिए मैंने स्कूल चेंज कर लिया। तांगजू को ये बात बहुत ज़्यादा बुरा लगती है कि लियो उससे डरा करता था, वो उसे बोलती है तो ठीक है डरते रहो, ये बोल करके वो फ़ोन काट देती है। अगले दिन हम लोग देखते हैं कि जिया और जैन भी तांगजू से मिलने के लिए गए होते हैं। जब तांगजू उन दोनों को ये बात बताती है तो वो बोलते हैं कि ऐसा तो मुझे नहीं लगता कि तुम बहुत बॉसी हो। तांगजू बोलती है वही तो, पता नहीं लियो को क्यों उससे डर लगता है। और इधर जो हम लोग देखते हैं कि तांगजू के डैड जो है तांगजू से मिलने के लिए गए होते हैं, बचपन का एक छोटा सा टॉय लेकर के।
एक्चुअल में हुआ ये था कि लियो सच में तांगजू से बहुत डरता था और इसीलिए उसने झूठ बोला था कि हम दोनों क्लास सिक्स में जाने वाले हैं, लेकिन एक्चुअल में तांगजू क्लास वन में गई थी। अब उसे लियो का चिंता हो रहा था तो उसके डैड जाकर के तांगजू को बोल देते हैं कि लियो के मॉम डैड का डाइवोर्स हुआ है, इसीलिए उसे दूसरे क्लास में जाना पड़ रहा है और उसी दिन से दोनों के स्कूल जो है अलग हो जाते हैं। तांगजू के डैड लियो को समझाते हैं कि तुम अगर तांगजू के केवल फ्रेंड हो तब तक तो ठीक है, लेकिन उससे ज़्यादा मत सोचना, तुमने मेरी बेटी की फीलिंग को हर्ट किया है, इसीलिए इस रिलेशन से ज़्यादा मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगा। लियो ज़्यादा कुछ तो नहीं बोल पाता है, लेकिन बस इतना बोलता है कि मैं बचपन में बहुत ज़्यादा डरता था तांगजू से, इसीलिए मैंने ये सब कुछ किया था, लेकिन ये रीज़न सही नहीं था इतने बड़े झूठ के लिए। और इधर हम लोग देखते हैं कि तांगजू के मॉम डैड को अर्जेंटली दो तीन दिन के लिए कहीं जाना पड़ता है, जिसकी वजह से तांगजू को घर में अकेले रहना पड़ता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब तांगजू उठती है तो उसे बियानचेंग का कॉल आता है कि टीचर से मिलने के लिए चलने के लिए, तो सोचती है तांगजू चलो ठीक है मिल ही लेते हैं। जैसे ही वो स्कूल में पहुंचती है, वहाँ पर स्कूल के जो सारे बच्चे होते हैं बहुत सारे प्रपोज़ल वाले आइटम्स लेकर के आते हैं और हम लोग देखते हैं कि फाइनली जो है बियान चेंग अपने मन का बात तांगजू को बोलता है और वो उसे प्रपोज़ करता है। क्या तांगजू बियान चेंग को एक्सेप्ट कर लेगी या फिर वो लियो से सिर्फ गुस्सा है, वो उसे सही में बहुत प्यार करती है? ये सारी बातें जानेंगे हम लोग नेक्स्ट पार्ट में।